Welcome to RJ Vastu. आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की वीडियो में हम साउथ वेस्ट डायरेक्शन, Nairitya kon या दक्षिण पश्चिम दिशा के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। South west direction skill, stability, bonding, love and relationships की डायरेक्शन है और सबसे इंपॉर्टेंट ये पितरों की डायरेक्शन है। साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अगर कोई भी vastu dosh या प्रॉब्लम होगी तो रिलेशनशिप इश्यूज होंगे, बॉन्डिंग खत्म हो जाएगी, पितरों की समस्या होगी। अगर लाइफ में पितरों के आशीर्वाद नहीं होंगे तो हमारे काम बनते बनते बिगड़ जाएंगे, बहुत सारी समस्याएं आएंगी, लाइफ में स्टेबिलिटी खत्म हो जाएगी। इसीलिए साउथ वेस्ट डायरेक्शन सही होना बहुत ज्यादा जरूरी है। साउथ वेस्ट की एंट्रेंस की अगर हम बात करते हैं तो साउथ वेस्ट की एंट्रेंस एक नॉन ट्रीटेबल vastu dosh है, यानी साउथ वेस्ट के एंट्रेंस के कोई भी उपाय या रेमेडी नहीं होती है। साउथ वेस्ट की एंट्रेंस के ट्रीटमेंट के बाद भी रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। साउथ वेस्ट की एंट्रेंस आपको फाइनेंशियली लो कर देती है, बहुत सारे कर्जे दे देती है और दुनिया से आपको अलग कर देती है। इसीलिए साउथ वेस्ट एंट्रेंस वाली vastu हमें अवॉइड ही करनी होती है। एंट्रेंस की बात निकली है तो मैं एक बात क्लियर करना चाहूंगी। एंट्रेंस मतलब कोई भी डोर जहां से आप घर के अंदर आ सकते हो या घर के बाहर जा सकते हो, चाहे वो मेन एंट्रेंस हो, फ्रंट एंट्रेंस हो या बैक एंट्रेंस हो। अगर बैक एंट्रेंस भी साउथ वेस्ट में होगी तो भी वो आपको निगेटिवली इफेक्ट करे। और एक बात, अगर आपकी कोई भी एंट्रेंस साउथ वेस्ट में है और आप वो एंट्रेंस यूज नहीं कर रहे हैं, फिर भी वहां पर डोर प्रेजेंट है, मतलब वो एंट्रेंस आपको इफेक्ट करेगी ही। ऐसे केस में अगर पॉसिबल है तो आप वो डोर निकालकर वहां पर वॉल बनवा सकते हैं और उस एंट्रेंस को हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं या उस एंट्रेंस को कहीं और शिफ्ट कर सकते हैं। ये तो हो गई एंट्रेंस की बात। साउथ वेस्ट की हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं बेडरूम की बात करना चाहूंगी। साउथ वेस्ट के बेडरूम के बारे में लोगों में बहुत सारा कंफ्यूजन है। ऐसा कहा जाता है कि साउथ वेस्ट की बेडरूम घर के बुजुर्गों को देनी चाहिए, घर के बड़ों को देनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। साउथ वेस्ट डायरेक्शन स्किल्स की, स्टेबिलिटी की डायरेक्शन है। इसीलिए घर में जो स्किलफुल हो, जो पैसा कमाना जानता हो, जिसका घर पर होल्ड हो, उनको हमें ये बेडरूम देनी चाहिए। साउथ वेस्ट की बेडरूम बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। यहाँ पर सोने से इंसान स्किलफुल बनता है।
टॉयलेट की अगर हम बात करते हैं तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन में टॉयलेट कभी भी नहीं होना चाहिए। साउथ वेस्ट की टॉयलेट रिलेशनशिप इश्यूज देती है, लाइफ में जो स्टेबिलिटी चाहिए होती है उसे खत्म कर देती है। वैसे तो हमें साउथ वेस्ट में टॉयलेट को अवॉइड ही करना होता है, लेकिन अगर आपके घर में साउथ वेस्ट में टॉयलेट है तो टॉयलेट सीट की तीनों या चारों तरफ येलो कलर की फोर इंच की टेप या ब्रास की स्ट्रिप लगा दीजिए, जिससे टॉयलेट्स के बैड इफेक्ट्स खत्म हो जाएंगे। साउथ वेस्ट में वॉशिंग मशीन भी नहीं होनी चाहिए। अगर साउथ वेस्ट में वॉशिंग मशीन है तो वॉशिंग मशीन के नीचे येलो कलर की मैट डाल दीजिए और वॉशिंग मशीन को येलो कलर के कपड़े से ढक दीजिए। आप येलो कलर का कवर भी यूज कर सकते हैं। ऐसा करने से वॉशिंग मशीन के निगेटिव इफेक्ट्स खत्म हो जाएंगे। साउथ वेस्ट का किचन भी बहुत बड़ा vastu dosh क्रिएट करती है। साउथ वेस्ट की किचन पितृदोष का भी कारक बनती है और लाइफ में बहुत सारी समस्याएं आती है। साउथ वेस्ट के किचन का vastu dosh दूर करने के लिए गैस बर्नर के नीचे येलो कलर का पत्थर लगा दें। लेकिन ध्यान रखिए, अगर किचन प्लेटफॉर्म ब्लैक या ब्राउन कलर की है या ग्रीन कलर की भी है तो येलो कलर का पत्थर कुछ भी इफेक्ट नहीं करेगा। अगर किचन साउथ वेस्ट में है तो किचन प्लेटफॉर्म बनवाने के लिए आप येलो या ऑफ वाइट कलर यूज कर सकते हैं। साउथ वेस्ट में पूजा रूम भी नहीं होना चाहिए। अगर है तो उसे कहीं और डायरेक्शंस में शिफ्ट कीजिए जो मंदिर के लिए आइडियल डायरेक्शंस है उन डायरेक्शंस में। फिर से मैं बता दूं, मंदिर के लिए जो आइडियल डायरेक्शंस है वो है north north east direction, north east direction, east north east direction and west direction. इनमें से किसी एक डायरेक्शन में आप मंदिर को शिफ्ट कर सकते हैं। एंटी कलर्स की अगर हम बात करेंगे तो south west direction earth element की डायरेक्शन है और अर्थ एलिमेंट के कलर्स है येलो एंड गोल्डन कलर्स। इसीलिए आप यहाँ पर गोल्डन, येलो, ग्रे, व्हाइट या ऑफ वाइट कलर्स यूज कर सकते हैं। अर्थ एलिमेंट के एंटी एलिमेंट्स है वाटर एंड एयर एलिमेंट्स। इसीलिए साउथ वेस्ट डायरेक्शन में किसी भी फॉर्म में ब्लू, ब्लैक, ग्रीन या ब्राउन कलर्स नहीं होने चाहिए। रेड कलर को भी हमें साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अवॉइड करना है। इसके साथ साथ प्लांट्स को भी हमें साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अवॉइड करना होता है, चाहे वो किसी भी कलर के प्लांट्स हो। प्लांट्स जो होते हैं वो एयर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। एयर एंड अर्थ एलिमेंट एक दूसरे के एंटी है। बहुत सारे केसेस में पूरा घर vastu dosh फ्री करने के बाद भी सिर्फ साउथ वेस्ट में प्लांट होने से घर में रिलेशनशिप इश्यूज पाए गए हैं।
इसीलिए साउथ वेस्ट डायरेक्शन में प्लांट्स नहीं होने चाहिए। साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अंडरग्राउंड वाटर टैंक भी नहीं बनवाना चाहिए। अंडरग्राउंड वाटर टैंक जो होते हैं वो वाटर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं और वाटर एलिमेंट भी अर्थ एलिमेंट का एंटी एलिमेंट है। ओवरहेड वाटर टैंक्स भी हमें साउथ वेस्ट डायरेक्शन में नहीं बनवाने चाहिए। वैसे तो ओवरहेड वाटर टैंक्स जो होते हैं वो अर्थ एलिमेंट को ही रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन अर्थ एलिमेंट बहुत ज्यादा हेवी होता है। Already south west direction earth element की डायरेक्शन है, इसीलिए हेवी होती है। और वहां पे अगर हम ओवरहेड वाटर टैंक्स बनवाते हैं तो वो डायरेक्शन बहुत ज्यादा हेवी हो जाती है। और बहुत सारे केसेस में साउथ वेस्ट डायरेक्शन में ओवरहेड वाटर टैंक्स बनवाने से घर के सदस्यों में हार्ट अटैक्स की प्रॉब्लम्स देखी गई है। अगर आपके घर में रिलेशनशिप इश्यूज है तो अपने घर में साउथ वेस्ट डायरेक्शन चेक कीजिए। अगर वहां पर कुछ प्रॉब्लम है तो उसे दूर कीजिए। साउथ वेस्ट डायरेक्शन क्लियर करने के बाद वहां पर गोल्डन कलर की फ्रेम में अपनी उस व्यक्ति के साथ जिसके साथ आपकी रिलेशनशिप खराब हो गई है उसके साथ वाली एक फोटोग्राफ वहां पर लगा दे। ऐसा करने से उस व्यक्ति के साथ आपकी रिलेशनशिप सुधर जाएगी। तो ये हो गई साउथ वेस्ट डायरेक्शन की complete analysis. South west direction के गुणधर्म, साउथ वेस्ट डायरेक्शन के vastu dosh, साउथ वेस्ट में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, अगर vastu dosh है तो उनके क्या उपाय करने चाहिए। साउथ वेस्ट डायरेक्शन की पूरी जानकारी एक ही वीडियो में, जिससे आपको समझने में आसानी हो गई। तो अपने घर में साउथ वेस्ट डायरेक्शन चेक कीजिए, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसका उपाय कीजिए और vastu के अच्छे रिजल्ट्स पाइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और उसके साथ साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी और आपके काम आने वाले इंपॉर्टेंट कंटेंट आपसे मिस नहीं होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay happy and healthy. Thank you.